नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रवि और आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Ravi पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम एक महत्वपूर्ण टॉपिक पढ़ने वाले हैं। इस टॉपिक का नाम है दोस्तों प्रमुख सूचकांक। क्योंकि दोस्तों जितने भी पिछले एग्जाम हुए हैं उसमें एक न एक सूचकांक पूछा ही गया है, इसलिए दोस्तों ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है आने वाले फॉरेस्ट गार्ड एग्जाम के लिए। अगर आपका दोस्तों फॉरेस्ट गार्ड का एग्जाम है तो आपके लिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट रहने वाली है, क्योंकि दोस्तों आपके एग्जाम में एक न एक प्रश्न पूछा ही जाना है। तो फ्रेंड्स आप वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों आज की क्लास आपको जरूर पसंद आएगी। चलिएगा शुरू करते हैं आज की अपनी इस क्लास को, जिसका पहला प्रश्न है कि देश में जारी किए गए बेरोजगारी सूचकांक में उत्तराखंड का स्थान कौन सा है। तो बेरोजगारी सूचकांक में दोस्तों उत्तराखंड को स्थान मिला है ऑप्शन ए बारहवां। ठीक है, तो राइट आंसर है ऑप्शन ए। आपको याद रखना है कि उत्तराखंड का बेरोजगारी सूचकांक में बारहवां स्थान है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और आपको बताना होगा कि ऊर्जा एवं जलवायु परिवर्तन सूचकांक में उत्तराखंड का कौन सा स्थान है। तो सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी पांचवा। ठीक है, तो पांचवा स्थान है ऊर्जा एवं जलवायु परिवर्तन सूचकांक में। महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तराखंड के किस जिले को नशा मुक्ति को लेकर उत्कृष्ट कार्य करने हेतु राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया? राइट आंसर है ऑप्शन ए उत्तरकाशी। उत्तरकाशी जनपद में दोस्तों नशा मुक्ति को ले, लेकर उत्कृष्ट कार्य करने हेतु राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सामाजिक प्रगति सूचकांक में उत्तराखंड का देश में कौन सा स्थान है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए चौदहवा। ठीक है, तो चौदहवा स्थान है दोस्तों सामाजिक प्रगति सूचकांक में, ठीक है, उत्तराखंड का। नेक्स्ट क्वेश्चन है और बताना होगा दोस्तों कि देश में जारी किए गए सामाजिक प्रगति सूचकांक में हिमालयी राज्यों में उत्तराखंड को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? पीछे हमने पढ़ा था नॉर्मल क्वेश्चन दोस्तों कि प्रगति सूचकांक में उत्तराखंड का कौन सा स्थान रहा। ठीक है, तो उसमें था दोस्तों चौदहवां स्थान। अब है दोस्तों हिमालयी राज्यों में, तो हिमालयी राज्यों में दोस्तों उत्तराखंड को जो स्थान मिला है तो वह पांचवा स्थान मिला है। ठीक है, तो राइट आंसर है ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है कि छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल पदक तालिका में उत्तराखंड को कौन सी रैंक हासिल हुई? तो छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल आयोजित किए गए थे दोस्तों गुजरात के अहमदाबाद में, तो यहाँ पर दोस्तों उत्तराखंड को छब्बीसवीं रैंक हासिल हुई थी। उत्तराखंड ने दोस्तों कुल 18 पदक जीते थे, एक स्वर्ण पदक, ठीक है, आठ सिल्वर और नौ दोस्तों ब्रॉन्ज, ठीक है, मेडल जीते थे। ठीक है, तो आपको याद रखना है कि 18 पदक जीते थे दोस्तों छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल में। ठीक है, और रैंक रही दोस्तों छब्बीसवीं।
अगला प्रश्न है कि ई श्रम पोर्टल में सर्वाधिक रजिस्ट्रेशन करने के मामले में उत्तराखंड कौन से स्थान पर है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा दोस्तों ऑप्शन सी, तीसरे स्थान पर। ठीक है, तो ई श्रम पोर्टल में सर्वाधिक रजिस्ट्रेशन करने के मामले में दोस्तों उत्तराखंड का तीसरा स्थान है, जबकि पहला स्थान दोस्तों उत्तर प्रदेश और दूसरा स्थान है उड़ीसा राज्य का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय क्राइम ब्यूरो द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार लूट अथवा चोरी के सामान वापस लाने में उत्तराखंड पुलिस को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो दोस्तों उत्तराखंड पुलिस को पहला स्थान प्राप्त हुआ है। सही आंसर है ऑप्शन ए। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और, और दोस्तों आपको बताना होगा कि जलवायु अनुकूल रोजगार सर्जन में राज्य के किस जलागम को तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है? तो दोस्तों अल्मोड़ा जलागम को तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है। सही आंसर है ऑप्शन बी। महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखिएगा। दसवां प्रश्न है कि आज़ादी के 75 वर्ष के अमृत महोत्सव में देश में 75 हेरिटेज साइट चुनी गई, इसमें उत्तराखंड का कौन सा स्थल शामिल किया गया है? तो दोस्तों उत्तराखंड का हर की पौड़ी स्थल शामिल किया गया है। सही आंसर है ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है कि आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग को 10% आरक्षण देने वाला उत्तराखंड देश का कौन सा राज्य है? तो दोस्तों देश का उत्तराखंड दूसरा राज्य है जिसने कमजोर वर्ग को 10% आरक्षण दिया है। पहला राज्य है दोस्तों गुजरात। ठीक है, ये आपको याद रखना है। ये जो दोस्तों विधेयक पारित किया गया था देश में, तो 124वां संविधान संशोधन विधेयक था। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए कि कौन सा संविधान संशोधन था तो वह दोस्तों 103वां संविधान संशोधन था। तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 5G नेटवर्क के लिए पॉलिसी बनाने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो उत्तराखंड दोस्तों देश का पहला राज्य है जिसने 5G नेटवर्क के लिए पॉलिसी बनाई है। तेरहवां प्रश्न है कि स्वच्छता सर्वेक्षण रिपोर्ट 2022 के अनुसार गंगा किनारे स्थित स्वच्छ शहर में शहरों में हरिद्वार को कौन सा स्थान मिला है? तो गंगा किनारे दोस्तों स्वच्छ शहरों में उत्तराखंड के हरिद्वार को पहला स्थान प्राप्त हुआ है। सही आंसर है ऑप्शन ए। मतलब दोस्तों जो स्वच्छता सर्वेक्षण रिपोर्ट 2022 जारी की गई थी तो उस रिपोर्ट के अनुसार दोस्तों गंगा किनारे स्थित सभी शहरों में हरिद्वार सबसे स्वच्छ शहर घोषित किया गया था। अगला प्रश्न है कि उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के अनुसार देश के सबसे ज़्यादा महंगाई वाले 10 राज्यों में उत्तराखंड का कौन सा स्थान है? तो उत्तराखंड का दोस्तों आठवां स्थान है। सही आंसर है ऑप्शन बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय नवाचार सूचकांक 2021 में हिमालयी राज्यों में उत्तराखंड का कौन सा स्थान है? तो दोस्तों उत्तराखंड का दूसरा स्थान है। सही आंसर है ऑप्शन बी। महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपको याद रखना है कि भारतीय नवाचार सूचकांक 2021 में हिमालयी राज्यों में उत्तराखंड को दूसरा स्थान प्राप्त हुआ। अगला प्रश्न है और बताइएगा फ्रेंड्स कि जल जीवन मिशन योजना के तहत हर घर नल पहुंचाने वाला उत्तराखंड का पहला जिला कौन बना है? तो सही आंसर है ऑप्शन सी देहरादून जनपद। देहरादून जनपद दोस्तों उत्तराखंड का वह जनपद है जिसने जल जीवन मिशन योजना के तहत हर घर नल पहुंचाए हैं। ठीक है, तो ऑप्शन सी राइट रहेगा देहरादून। टीबी मुक्त भारत में उत्तराखंड को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो दोस्तों उत्तराखंड को दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है, ऑप्शन बी राइट रहेगा। भारत को टीबी मुक्त बनाने में उत्तराखंड को दोस्तों दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है। अगला प्रश्न है कि देश में शिशु मृत्यु दर में उत्तराखंड का कौन सा स्थान है? तो उत्तराखंड का दोस्तों छब्बीसवां स्थान है, ऑप्शन ए राइट रहेगा। दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए कि देश में सर्वाधिक शिशु मृत्यु दर किस राज्य में है, तो यह दोस्तों मध्य प्रदेश राज्य में है। अगला प्रश्न है कि देश में स्कूली शिक्षा में उत्तराखंड को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो उत्तराखंड को दोस्तों पैंतीसवां स्थान प्राप्त हुआ है, ऑप्शन डी राइट रहेगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और, आपको बताना होगा दोस्तों खुले में शौच मुक्त भारत के सभी राज्यों में उत्तराखंड को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी चौथा राज्य। मतलब दोस्तों खुले में शौच मुक्त भारत बनाने के लिए दोस्तों उत्तराखंड को चौथा स्थान प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तराखंड के किस थाने को देश का तीसरा सर्वश्रेष्ठ थाना घोषित किया गया? सही आंसर है ऑप्शन सी बनबसा थाना। तो बनबसा थाना दोस्तों उत्तराखंड का सर्वश्रेष्ठ थाना घोषित किया गया है, जबकि दोस्तों इसे देश में तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है। अगर आपसे पूछा जाए कि भारत का सर्वश्रेष्ठ थाना कौन सा घोषित किया गया, तो वह दोस्तों अस्का थाना है, ठीक है, उड़ीसा राज्य का, जिसे पहला स्थान प्राप्त हुआ है। अगला प्रश्न है कि नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट द्वारा जारी किए गए सूचकांक में उत्तराखंड का स्थान रहा है। तो उत्तराखंड का दोस्तों चौबीसवां स्थान रहा है। सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए कि इसी में दोस्तों पहला स्थान किस राज्य का है, तो पहला स्थान दोस्तों उड़ीसा राज्य का है और दूसरा स्थान उत्तर प्रदेश राज्य का है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सतत विकास सूचकांक में उत्तराखंड का कौन सा जिला पहले स्थान पर रहा? तो दोस्तों महत्वपूर्ण प्रश्न है कि सतत विकास सूचकांक में उत्तराखंड का नैनीताल जनपद पहले स्थान पर है। वहीं आपसे पूछा जाए कि अंतिम जनपद कौन सा है तो वह दोस्तों उधम सिंह नगर जनपद है। महत्वपूर्ण सूचकांक है दोस्तों, आपको याद रखना है। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर दोस्तों, और बताइएगा कि हाल ही में जारी की गई पलायन रिपोर्ट में सर्वाधिक स्थायी पलायन राज्य के किस जनपद में हुआ है? ये दोस्तों महत्वपूर्ण प्रश्न है क्योंकि हाल ही में रिपोर्ट जारी की गई है और इस रिपोर्ट के द्वारा बताया गया है कि सर्वाधिक जो पलायन हुआ है दोस्तों, स्थायी पलायन, तो वह अल्मोड़ा जनपद में हुआ है। जबकि दोस्तों स्थायी पलायन सबसे कम जो हुआ है तो वह उधम सिंह नगर जनपद में हुआ है। पच्चीसवां प्रश्न है दोस्तों कि अमृत सरोवर योजना को लागू करने वाला देश का तीसरा राज्य कौन सा है? तो देश का तीसरा राज्य है दोस्तों उत्तराखंड राज्य, जिसने दोस्तों अमृत सरोवर योजना को लागू किया है। वहीं दोस्तों उत्तर प्रदेश पहला राज्य है और दोस्तों दूसरा राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश है जम्मू कश्मीर, ठीक है, और तीसरा राज्य बना उत्तराखंड राज्य। तो ये थे दोस्तों हमारे 25 सूचकांक जो कि सभी महत्वपूर्ण सूचकांक थे। इसमें से दोस्तों आपके एग्जाम में एक न एक प्रश्न पूछा ही जाना है, ठीक है। तो देखिए आज का आपका होमवर्क रहेगा कि नीति आयोग द्वारा सर्वश्रेष्ठ महत्वाकांक्षी जिला किसे घोषित किया गया है? तो दोस्तों नैनीताल, हरिद्वार, देहरादून या फिर उधम सिंह नगर। इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना होगा दोस्तों, सही आंसर क्या रहेगा, और साथ में बताइएगा कि आज की यह क्लास आपको कैसी लगी। आई होप आपको पसंद आई होगी, क्योंकि दोस्तों ये टॉपिक महत्वपूर्ण टॉपिक है। आपने देखा होगा कि जितने भी पीछे पेपर हुए हैं, ठीक है, उन सभी पेपर में एक ना एक सूचकांक पूछा ही गया है, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपने ये सूचकांक पहले पढ़े थे तो इस वीडियो के माध्यम से आपका रिवीजन हो गया होगा, ठीक है। तो दोस्तों इसी प्रकार की वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ठीक है। बेल आइकन दोस्तों प्रेस कर लीजिएगा और ठीक है, और फ्रेंड्स बताइएगा कि आज की क्लास आपको कैसी लगी, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्लास के साथ, तब तक के लिए bye, thank you so much for watching, जय हिंद।